Hello all, welcome to my channel. आज हम एक शॉर्ट एंड क्विक रीडिंग करने जा रहे हैं रिगार्डिंग virgo. अगर सन, मून और राइजिंग की पोजीशन आपकी virgo यानी kanya rashi है तो ये रीडिंग आपके लिए है। एक जेंडर स्पेसिफिक रीडिंग बिल्कुल नहीं है, इसलिए तीथा पे ध्यान ना देते हुए ध्यान किस पे दें, एनर्जीज पे। और ये कलेक्टिव रीडिंग है, आपकी पर्सनल नहीं है, तो हो सकता है एनर्जीज आप लोगों के साथ मैच करें, हो सकता है ना करें। अगर मैच करती हैं तो क्लेम करें, अदरवाइज़ लीव इट। इसमें हम चेक करेंगे कि 17th of November से लेके 23rd of November तक का जो टाइम पीरियड है वो आप लोगों का कैसे रहने वाला है। So please angels and universe guide me for virgo kanya rashi from 17th of November to 23rd of November 2022. So let's see virgo kanya tarot आपके बारे में क्या कहता है। Let's start it. Ten of Wands, Eight of Cups, the Emperor, आपका चैलेंज है नाइट ऑफ सॉर्ड्स, एंड आपका बॉटम ऑफ द डेक है फाइव ऑफ कप्स। ओके, तो पहले तो मैं आपको ये बता दूं, आप जिस भी पार्टनर के कंसर्न में रीडिंग देख रहे हैं वो मुझे काफ़ी strongly Cancer, Scorpio, Pisces and Libra, Aquarius, Gemini, Aries, Leo, Sagittarius राशि के नज़र आ रहे हैं। मैं देख सकती हूँ कि पास्ट में जो है कुछ मेजर हुआ है आपके साथ, जिसकी वजह से मीन्स <clears throat> आप बहुत ही, जिसे बोलते हैं ना, सब कुछ मन से ख़त्म हो गया, काइंड ऑफ मीन्स कि आपको लगता है पूरी दुनिया का बोझा आप ही ने उठा के रखा हुआ है, सबके लिए आप कर रहे हो, कोई आपके लिए नहीं करता एंड ऑल। एंड आप जो हो फ्रस्ट्रेट हो चुके हो एंड जो भी चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं एंड ऑल, आप सबको छोड़ के वहाँ से जाना चाहते हो। एंड, uh, एक अपनी लाइफ में आप जिस करंट सिनेरियो में या जिस करंट पोजीशन पे हो उसे आप छोड़ के बेसिकली वहाँ से भाग जाना चाहते हो, काइंड ऑफ वाली मुझे एनर्जी आपकी मिल रही है। प्रेजेंट में भी मैं आपको यही बोलूँगी कि जो चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं, जो चीज़ें आपको इमोशनली, फिज़िकली, मेंटली फुलफ़िल नहीं कर रही हैं, आप वही कोशिश में हो कि उन चीज़ों को पीछे छोड़ के अपनी लाइफ की एक न्यू बिगनिंग करने की कोशिश करते हुए आप मेरे को नज़र आ रहे हो।
बट जैसे हमारा जो चैलेंज है वो नाइट ऑफ सोर्ड्स है, तो आपका यही चैलेंज है कि क्या आप जो भी चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं या जो भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं एज इनको आप पीछे छोड़कर आगे क्या बढ़ पाओगे। वो जो डिसीज़न मेकिंग आप करने की कोशिश कर रहे हो, ठीक है ना, एक न्यू बिगनिंग, एक फ्रेश स्टार्ट करने की कोशिश कर रहे हो, सारी चीज़ों को पीछे छोड़ के जो आपको फ्रूटफुल रिजल्ट नहीं दे रही हैं, आपके दिन और रातों की नींद चैन सब बर्बाद कर रखा है, उन्हें छोड़ के आप एक न्यू एम्बिशन क्रिएट करना चाहते हो, अपने लिए एक नया रास्ता बनाना चाहते हो, नया फैसला लेना चाहते हो, तो क्या आप ये ले पाओगे? यही आपका चैलेंज है। आज हमारा बॉटम ऑफ द डेक भी फाइव ऑफ कप्स है, तो मैं यही देख सकती हूँ कि आप जो हो काफ़ी जो है परेशान ही हो एंड uh, कोशिश कर रहे हो चीज़ों से उभरने की। ओके, आप चाहते हो कि आप एक फ्रेश स्टार्ट करो, न्यू फ्यूचर अपना बनाना चाहते हो, बट आपका दिल बहुत ही टूटा हुआ है, डिसअपॉइंटेड हो। माइट भी हो सकता है किसी ने for few of you betrayal जो है फेस किया हो, और जो भी सच आपके सामने आया है उसे स्वलो करना आपके लिए बहुत ही मुश्किल हो पा रहा है। एक बहुत ही कड़वे सच से गुजरे हो एंड आपका दिल जो है मैं नवंबर में टूटता हुआ दिखाई दे रहा है मुझे। मुझे लग रहा है ऐसा इंट्यूटिवली I am picking कि ये जो इक्लिप्स सीज़न था हमारा, solar eclipse and lunar eclipse, ये काफ़ी कुछ आपके सामने लेकर आया है जिसने माइट भी आपकी दुनिया हिला के रख दी है virgo. एंड uh, मैं देख सकती हूँ फ्यूचर की एनर्जी आपकी द एम्परर की है। तो जैसे मैं बता रही हूँ, आप प्रेजेंट में कोशिश कर रहे हो आगे बढ़ने की एंड ऑल, तो फ्यूचर में भी आप यही कोशिश करते हुए मुझे नज़र आ रहे हो कि आप अपने अंदर कॉन्फिडेंस लेकर आ सको, हार्मनी लेकर आ सको एंड एक अथॉरिटिव पोजीशन में आ सको, अपने आप को लेके एक पावर में आ सको कि हाँ, जिसे कहते हैं ना अपने ऊपर विजय पा लेना कि हाँ मैंने ये करना है और मैं करके ही छोड़ूंगा, कुछ भी ऑब्स्टिकल आ जाए भाई नहीं, वो कहते हैं ना अंदर से मन इतना पक्का कर लेना, एक स्ट्रैटेजी बना लेना, एक्शन लेना, ये सब आप मुझे करते हुए दिखाई दे रहे हो। आई मी एंड माय वाला एटीट्यूड है कि माय वे और the highway, but in a positive sense, जो आपको काफ़ी ग्रो कराने में हेल्प करेगा।
बट जो मैं आपकी करंट की एनर्जी देख रही हूँ एंड जो नियर पास्ट की एनर्जी मैं देख रही हूँ, तो माइट भी ये जो एक्लिप्स सीज़न है कुछ चीज़ें आपके लिए ऐसी सामने लेकर आया है जो एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट मैं बोल सकती हूँ आपके लिए शो कर रहा है मुझे इन कार्ड्स में virgo. Now let's see moonology आपके बारे में क्या कहती है। Please angels universe guide me for Virgo. kanya rashi, kanya rashi। Okay, it's time to take action. Universe आपको बोल रही हैं एक्शन लेने का टाइम है, है ना। आप इतने परेशान हो एंड अनसेटिस्फाइड हो, इमोशनली ड्रेन्ड आउट हो कि ऐसे पीछे होकर चुपचाप सिट बैक नहीं होकर बैठना है, हमने एक्शन लेना है, तभी आप अपना ये सिनेरियो एंड अपनी ये जो साइकिल चल रही है इसे ब्रेक करके इसे चेंज कर पाओगे, है ना। Don't let your pride get in your way. आपको अहंकार बीच में नहीं आने देना। जैसे मैंने कहा ना, आपकी जो फ्यूचर की एनर्जी है वो थोड़ी I me and myself, my way और द हाईवे पॉजिटिव सेंस में जाने वाली है। बस उसको पॉजिटिवली ही रखना है, उसको अपने पे हावी नहीं होने देना है एंड अहंकारी बनकर उन चीज़ों को अपने ऊपर हावी होके अपनी चीज़ें बेकार एंड बर्बाद हमने नहीं करनी है virgo. इसी चीज़ का आपको मेजर ध्यान रखना है। Release your ex, the time has come to clear your energy. जैसे मैं बोल रही हूँ कि कुछ अब ये सिचुएशन हो सकती है, प्लेस हो सकती है या पर्सन हो सकता है, take it as it resonate. कुछ पुराना है जो मैं आपको बोल रही हूँ, माइट भी आपने एक ऐसा सच आपके सामने आया है जिसे सॉलो करना मुश्किल हो पा रहा है, बिट्रेयल कुछ लोगों ने माइट भी फेमस फेस किया हो, कुछ ऐसी सच्चाई से आप रूबरू हुए हो या कुछ मेजर ही एक्लिप्स सीजन आपकी लाइफ में लेकर आया है, तो यूनिवर्स आपको एंड एंजल्स यही बोल रहे हैं कि वो एनर्जी अपने से क्लियर करो, अपने आप में से क्लियर करो, लेट गो करो एंड आगे एक न्यू फ्रेश स्टार्ट करते हुए अपने अंदर की जो पावर है, अपने अंदर एक एनलाइनमेंट लेकर आओ एंड अपने आप को उस अथॉरिटी में लेकर आओ, अपने अंदर से वो पावर लेकर आओ कि आप जो हो ये सारी चीज़ें पीछे छोड़ के एक नई कहानी नई तरीके से लिख सको। हमारा बॉटम ऑफ द डेक है engagement. Your love life is ascending to a higher level of commitment. And आप ये देखोगे कि जैसे ही आप ये सारी चीज़ें करते हो ना, जो भी चीज़ें आपके लिए बनी हैं, है ना, या जो भी पर्सन आपके लिए बना है, आप देखोगे कि उनके साथ आप ज़्यादा कनेक्टेड फील हो पा रहे हो। ऑटोमेटिकली यूनिवर्स अपना खेल खेलेगा एंड फिर वो चीज़ें ऐसे सिंक्रोनाइज्ड होंगी कि उनसे आप और भी ज़्यादा कनेक्टेड हो जाओगे और जो चीज़ आपके लिए बनी है वो फॉर श्योर इन फ्यूचर आपको मिलेगी virgo. So that's all I have for you. जय शिव शक्ति।